हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज कर सकते हैं सही तरीके से। होता क्या है कि जैसे ही हम अपने यूट्यूब के चैनल का नाम चेंज करते हैं, उसी के साथ साथ हमारे जो जीमेल का अकाउंट है यानी कि गूगल का अकाउंट है, उसका भी नाम चेंज हो सकता है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है, लेकिन जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उसमें आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखिए, जैसे आप स्टूडियो में गए हैं यूट्यूब स्टूडियो पे, और यहाँ पर यानी कि क्रिएटर स्टूडियो में, और यहाँ पर क्या है कि मोस्ट ऑफ the times क्या होता है कि लोग यहाँ पर जाते हैं सेटिंग में, और फिर यहाँ से जाते हैं चैनल में, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा होगा आपके चैनल का नाम, और यहाँ पे लिखा होता है to edit channel visit your Google account. और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये एक नए अकाउंट नए पेज में ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपका गूगल अकाउंट होता है, और अगर वहाँ से आप उसको चेंज करेंगे तो आपके गूगल का अकाउंट, जीमेल सबका नाम चेंज हो जाएगा। लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि हमारे जो अकाउंट का यानी कि गूगल अकाउंट का नाम चेंज हो, हम सिर्फ अपने चैनल का नाम चेंज कर करना चाहते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आपके अकाउंट में कई सारे चैनल हो, जैसे कि मेरे में है, तो मैं नहीं चाहता कि ये मेरे चैनल का नाम सभी मेरे गूगल अकाउंट में हो जाए। तो उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ से नाम नहीं चेंज करना है, इसको क्लोज़ कर देना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है, ये देखिए कॉर्नर में यहाँ पर अकाउंट पे, और यहाँ पर देखिए योर चैनल, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका चैनल ओपन हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए कस्टमाइज चैनल का एक बटन दिखाई दे जाएगा यहाँ पर टॉप पर, टॉप राइट में, तो आपको उस पर क्लिक करना है और एक नई टैब आपकी ओपन हो जाएगी ब्राउज़र में। और उसके बाद देखिए आपको ये चैनल कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आपको वीडियो स्पॉटलाइट, अपने चैनल का ट्रेलर वगैरह आप इसमें ऐड कर सकते हैं, फीचर वीडियो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ब्रांडिंग है, आप ब्रांडिंग अपना यहाँ पर बैनर्स इसको चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर बैनर इमेज, यहाँ पे प्रोफाइल इमेज, ये सब चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर वाटरमार्क भी ऐड कर सकते हैं। और फिर आता है आपका यहाँ पर बेसिक इन्फो। तो बेसिक इन्फो में देखिए यहाँ पर ChannelName एंड डिस्क्रिप्शन ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर क्लिक करना है आपको इस पेंसिल आइकन पर, और यहाँ से निष्ठा जो जैसे अब इसमें मैंने निस्मर्थ अकेडमी किया है तो सिर्फ निस्मर्थ हो जाएगा। और इसके बाद आपको और कुछ यहाँ पर आप चाहें तो चैनल की डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दे सकते हैं, और चैनल का यूआरएल ये आपका हो गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अगर आप चाहें तो इसको शायद चेंज कर सकते हैं, स्टैंड वेब एड्रेस which is, अगर आप चाहते हैं कि इसका परमानेंट एड्रेस हो जाए तो यहाँ से शायद आप चेंज कर सकते हैं। I think नहीं, ये चेंज नहीं होगा अभी। तो उसके बाद यहाँ पर अगर आप कोई अपनी वेबसाइट का लिंक डालना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी कॉन्टैक्ट इन्फो, अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ।
ठीक है, ये आपकी ईमेल आईडी हो गई और उसके बाद यहाँ पर आपको टॉप कॉर्नर में पब्लिश का ऑप्शन मिलेगा, तो पब्लिश पे क्लिक कर दीजिए। और ऐसा करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गो टू चैनल, या आप चैनल पर दोबारा चले जाइए और रिफ़्रेश कीजिए पेज को। तो ये देखिए आपके चैनल का यहाँ पर नाम चेंज हो गया है, लेकिन आपके अकाउंट का नाम चेंज नहीं हुआ है। आपका अकाउंट एज इट इज़ रहेगा, जो भी नाम आपका ओरिजिनली था वो एज इट इज़ रहेगा। तो इस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, बिना अपने अकाउंट के नेम को इफ़ेक्ट किए हुए, यानी कि आपका गूगल account, Gmail account, drive account या फिर आ, मीटिंग अकाउंट, कुछ भी इफ़ेक्ट नहीं होगा इस तरीके से। So thank you so much, bye bye, see you in the next video. और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें for more amazing tips, tricks and tutorial. So thank you so much, bye bye, see you in the next video.